इजाद जो आपके लिए लेके आया हूँ किया सेल्टोस का बेस वेरिंट एच्टी इजो कि आपके सामने है की जो आपने अभी देखी अच्छे से दिखाऊंगा आगे वीडियो में पाके आप चेक कर सकते हैं आप इसके प्राइस एक्षोरों वो है 9.95 एक्षोरों है अपनी नियरस शोरों में जाके यहाँ पर किया का नियू लोगो जो की सिल्वर कलर में दिया गया है फिनिशिंग जो है काफी अची की इसकी जो कि आप गोर से एक बाद देख सकते हो प्रोजेक्टर में इसकी LED हेडलाइट नहीं मिलती है जो कि यलो किलर में आपको मिलती है आप इसको अफ्टर मार्केट जो कि आपको लगों 20-22,000 तक पढ़ती है यहाँ पर आप साइड प्रोफाइल चेक कर सकते हो भी साइड प्रोफाइल में चलते हैं और साइड में टायर साइज देखते हैं टायर साइज वगरण क्या रखा गया है तो यहां पर टायर साइज आपको दिखा देता हूँ एक बर यहां पर वील कबर आपको मिल जाते है कंपनी से ही जो टायर साइज रखा गया है इस वो आप चेक कर सकते है 205 एंड यह आर 16 ही रखा गया इसका साइज भी जो टोप मोडल में आपको मिलता है यहां पे जो आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं फेंडर पे आपको इंडिकेटर्स जो ही इसके ओवार वियम में नहीं देखने हो मिलेंगे फेंडर पे देखने हो मिलेंगे जो कि अलसो देखने में काफी सही लगते हैं जलते में भी जो काफी सही लग जाते हैं बडिकेट मल जाती आपको गाड़ी के चारु तरफ ब्लेक कलर की कोई भी आपको कीले सेंट्री वगरा यहां पर नहीं देखने को मिलेगी ए पिलर जो हापको पियानो फिनिस में एंड यहां पर जो बी पिलर वो आपको मैट ब्लेक में सो कहने को मतलब जितने ही पिलर से आपको ब्लेक कलर में ही देखने को मिलेंगे छत पर जो हापको कोई भी रूफ रेल्स वगरा देखने को नहीं मिलती पीछे की साइड में जो हापको यहां पर सेम टायर साइज और जो है डिस्क ब्रेक मिलता है डिस्क ब्रेक जो अभी अच कुछ ऐसा है इस गाड़ी का रियर जो है चेक करो टेलाइट जो काफी सही दी गी है जो कि हैलोजन में है LED का यूस नहीं किया गया है उसके लावा जो गाइस नीचे की तरफ आपको पार्किंग सेंसर मिल जाते इस गाड़ी में चार पार्किंग सेंसर मिलते हैं एंड यहाप जो आपको एंटीना मिल जाता है शार्क फिन जो कि आपको बेस मोडल में भी काफी सही फीचर मिलता है बट रूफ रेल जो आपको नहीं मिलती उसके लावा जो आप चेक कर सकते होगा इस साइड में कुछ ऐसी दिखते है गाड़ी यहापको वाइपर डीफोगर वगरा जो कुछ ऐसी दिखते है गाड़ी अभी चल लेते हैं इसके अंदर और फिर दिखाता हूँ है इस क्या स्पेस आपको मिलता अगली जो सीट है वो मैंने अपनी साब से सेट कर रखिया है यहाप कोई कीलेस एंट्री आपको नहीं मिलती नहीं फ्रेंट में नहीं रेयर में आपको कीज से ही गाड़ी पोन करना पड़ेगा यहाँ पर आपको आपको पावर विंडो मिल जाती रेयर में भी यहाँ पर सिल्वर फिनिशिंग के साथ मिसका डॉर उपनर उसके लाव जो नीचे की साइड में आपको वन लिटर का वोटर लोल्टर जो की काफी सही दिया पावन को शार्ज कर सकते हूँ बाकी जो है आपको कुछ ऐसी सीट्स मिलती है देख सकते हो पीछे की साइड में आपको केविन लैंप मिल जाता है जो कि ओल्सो काफी सही फीचर इसका विगोस बेस मोड़ल में जो है बेसिकली मिलता नहीं है काफी सारी गाड़ीों में ले तो काफी साइब आ रही है and quality जो है काफी साइब रगई है जो sound के साब से बिल्ड क्वाल्टी काफी साइब कियागी अभी जो है controls आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कोई आपको electronic ORVM नहीं मिलते हैं यह जो है सिर्फ manually आपको मिलते है यहाँ पर चारो power window आपको मिल जाती है जो कि कोई सी भी window जो है auto touch feature के साथ में जो है नहीं आती है लोग unlock का feature आपको मिल जाते है यहाँ जैसे कि मैं lock अभी कर रहा हूँ तो यह आप चेक करूँ door opener जो है आपको silver color में जो काफी अच्छा लग रहे है फिनिशिंग जो है काफी अच्छी दीगी इसमें तो यह काफी सही लग रही है बाकि जो डूर कुछ ऐसा है कहीं पर भी soft material को यूज़ नहीं किया गया है नीची की साइड में जो हूँ 1.5 लिटर तक की बोटल आप एजली यहां पर रख सकते हूँ काफी अच्छा स्पेस दिया गया है अभी जो आप चेक करूँ इसका पूरा dashboard डैसबोर जो है किया सेल्टोस बेस वैरेंट ह्टी एका कुछ ऐसा आपको दिखेगा जिसमें कि आपको आपके basic features जो है मिल जाएंगे यह नहीं कि आप maths स्टीरियो बिलकुल भी नहीं है, यह जहां सिम्पल Bluetooth वाल आपको मिलेगा, जो कि सभी है, यदि आपको जुछ जादा features की जरुरत नहीं है, आपको सिर्फ songs वगरे भी play करने Bluetooth वगरे, जहांतर जहांतर मेरा मानना है, जात तरह हम सिर्फ Bluetooth से ही connect करके चलाते हैं चाहिए फिर हो कितना ही बड़ा या फिर कितना ही feature loaded जो stereo हो कुछ एक दो जिन के शोक होते हैं उसके बाद में जो हम सब Bluetooth से connect करते हैं और जो अपने phone से चलाते हैं यहां पर काफी hard होता है यहां से select करने में मतलब काफी सिर्दर्दी होती है तो हरको यह Bluetooth से connect करके चलाता है तो वह यहां पर आपको simple मिलेगा जो कि कुछ टाइम बाद आपको realize कराएगा कि हाँ यह भी value for money है उसके लाव नीचे आपको USB charger मिल जाते हैं यहां पर आपको 6-speed का इसमें की rear का जो gear है वो आपका ऐसे इस side में डलता है बाकी जो है आपके normal है six gear तो यहां पर आपको smoothness काफी अच्छी मिलेगी से steering के बात करूँ तो steering आप चेक करूँ कि यहां कर आपको logo मिल जाते है बीच में जो की काफी सही लग रहा भी है नया वाला model में यहां पर सार आपको तीनों बेटन मिल जाते है लोग अनलोग जो है बूट ओपनर का यहां पर दोनों की में जो है फीचर मिलते है तभी तो किया किया इतनी अच्छी मार्केट है तभी इसकी इतनी सई फैन फोलोइंग बन रही है बिकुस यहां पर फीचर आपको base model में वह सब देरी कं companies के middle variant में जाके मिलते हैं अभी के की लगाते हैं आपको दिखाता हूं इसके MID जो की सेम एच्टीके वाली है तो वह भी आपको दिखाऊंगा तो भी की को insert कर लेता हूं मैं यहां पर चेक करो, अभी इसका कंसोल ओने में थोड़ा सा सेकिंड लेता है, तो यहाँ पर चेक करो कुछ ऐसा पूरा इसका कंसोल है, इधर की साइड में आर्पियो मेटर, नीचे जो है टेंपरेचर मेटर, बीच में आपको M.I.D. जिसमें के आपको, माइलेस वगरा, रेंज वगरा टेंपरेचर वगरा, ओडोमीटर वगरा, सब कुछ यहाँ पर शो करेगा, उसके लाव वर्निंग्स वगरा भी यहाँ पर शो करते हैं, जिसमें के खिड़की ओपन कर देता हूँ, तो यहाँ पर यह भी शो करेगा, यह सारी वर्निंग्स यहाँ आपर शो करने वाला है, तो यह काफी सही है, उसके लाओ इधर की साइड में आपको राइट में स्पीडोमेटर मिल जाते हैं, जिसमें की 240 तक की मार्किंग है चेक करो, यहाँ पर नीचे आपको फ्यूलमेटर भी मिल जाते हैं इसमें शायद स्पीकर्स भी जो हो आपको, बहुत वगरा की नहीं मिलते हैं नॉर्मल स्पीकर्स आपको मिलते हैं स्पीकर्स कंफर्म नहीं है, दो है या चार है, तो आप कमेंटर बताने हैं कि इसमें कितने स्पीकर्स आते हैं यहां पर आपको आपको फ्रेंट में दो speaker मिलते हैं जहां तक कि Met민 में पता पा रहा हूं वाह में तक चाहिए दो speaker तो दो में आपको पूरा डेश यहाँ पर कोई सव्थ हो आपको सिंपल एंड यहाँ पर आपको यह यहां पर जो आपको cabin light मिल जाती है पीछे की साइड में भी और आगे की साइड में भी यहां पर वैंटी mirror मिल जाता आपको co-passenger side लेकिं ड्राइवर side जो आपको नहीं मिलता है उसके लाव जो है co-passenger side आप खिड़की check करो यहां पर आपको power window वगरा सब को जो है दी जाती है कोई भी छेड चाड कराने की जरूत नहीं पड़ती बाहर से यहां पर जो आपको दो का फोल्डर मिल जाते हैं यह आपको जो गलोब ओक्स मिल जाते हैं जो की काफी सई स्पेस दिया जाते हैं यह और जो उपर यह तोड़ा सा soft soft आपको लगेगा जिससे कि आपके हैंड मे पूरा अपना किया celtos hte variant का base model का जो की काफी सई लगा एंड यहां पर जो है नीचे आपको पैडल स्वगरा मिल जाते हैं रेस वगरा के और सब कुछ सो ऐसा कुछ तो इसका front का पूरा dashboard है यहां पर आपको पूरा इसका glow box मिल जाता है जिसमें आप अपने documents वगरा ही रख पाओ ज्यादा कुछ space नहीं मिलता आपको बागी आइस अभी जो आपको headlights वगरा जो ओन करके दिखा देता हूँ ओन है वैसे तो अभी ओफ करता सो यहां पर जो ही यह हाई बीम है इसकी एंड यह जो है लो बीम है सो जैसी जो ही इसके headlights है तो इस यहां पर और आपके काफी साई package मिल जाता है प्राइसिंग जो आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी जो प्राइस है इसके एक showroom on road जो अपने showroom में चेक कर लेना आपको ज यह की company ने launch कर दिया है एंड यह है आपके सामने lockdown के विजए से जो है आपको यह थोड़ी सी लेट मिल रही है वीडियो वरना पहले आपको मिल जाती है यहां पर चेक कर सकते हो पूरा फ्रेंट लुक फ्रेंट में जो है काफी एच्छा लुक है इसका फ्रेंट का यहां प जो आपको ए बी पी ए बी सी पिलर जो आपको ब्लैक कलर में बाकी पीछे आपको टेल लाइट कुछ ऐसी तो कुछ ऐसा जो ओवर ओर लुक्स है इस गाड़ी का